पश्चिमी उत्तर प्रदेश पहले चरण में वोट करेगा। 10 फरवरी को वोटिंग है। इस वक्त हम LONI विधानसभा में और हमारे साथ nandkishor gurjar हैं, जो दूसरी बार चुनावी फेट, अपना चुनावी जो किस्मत है वो आजमा रहे हैं। आ, आपके चुनाव को लेके कई सारे विवाद शुरू से ही जुड़ते जा रहे हैं। आज भी आप मंच पे बात कर रहे थे, आपने कहा LONI में अली को मानने वाले, अली के नारे लगाने वाले नहीं होंगे, तो वो कहाँ जाएंगे और किन पे अटैक है?
देखिए, अली के मानने वाले, मैंने पहले भी कहा था, आज भी मैं उस पर अड़ी हूँ, यहाँ नहीं रहेंगे तो पाकिस्तान जाएं। भारत पाकिस्तान का बंटवारा इसीलिए हुआ था कि जो अली को मानने वाले हैं वो पाकिस्तान जाएं, जो भारत माता को मानने भग-, मानने वाले, भगवान श्री राम को मानने वाले वो हिंदुस्तान में रहेंगे। जो बहन बेटियों के बलात्कार करने वाले और अली की विचारधारा वाले बाहुबली लड़ रहे हैं, उनकी भी जमानत जब्त होने वाली है। यहाँ केवल बजरंग बली रहेंगे। मैं आज भी उस बात पर कायम हूँ कि LONI में ना अली ना बाहुबली, सिर्फ बजरंग बली रहेंगे।
तो आप क्या कह रहे हैं, मुस्लिम नहीं रहेंगे LONI में?
ये नहीं कह रहे हम, आपने हमारी बात को समझा नहीं।
क्या कह रहे हैं?
जो राम राम करने वाले उन्हें कोई खतरा नहीं है, लेकिन जो राम को मानने वाले नहीं है वो बिल्कुल नहीं रहेंगे।
जो राम को मानने वाले नहीं हैं, दूसरे धर्म के लोग, वो यहाँ नहीं रहेंगे।
नहीं, कोई नहीं रहेगा।
आप भारत के संविधान को मानते हैं?
बिल्कुल मानते हैं।
भारत का संविधान क्या कहता है?
नहीं, भारत का संविधान कहता है कि सबको धर्म की आजादी है, लेकिन उस धर्म की आजादी में मोहम्मद अली जिन्ना को मानने वाले, जिसने भारत माता के टुकड़े किए, पांच लाख हिंदुओं को कटवाया, बहन बेटियों के बलात्कार किए, उस विचारधारा की पार्टी जो अपराधियों को टिकट दे रही है, जो आतंकवादियों को रिहा करती हो, कार सेवकों पर गोली चलाती हो, ऐसी विचारधारा के समर्थकों को रहने नहीं देंगे।
पार्टी और लोगों में फर्क है ना। आप लोगों को टारगेट कर रहे हैं, पार्टी, आप, अ, पॉलिटिकल वॉर और, अ, लोगों में फर्क है ना।
नहीं, आप हमारी बात को समझ नहीं पा रहे हैं। हमने साफ कहा ना, जो अली को मानने वाले वो रहेंगे नहीं, जो राम राम करने वाले, जो ये मानते हैं कि भगवान श्री राम हमारे पूर्वज थे, वो खूब रहे हैं, हमें क्या दिक्कत है।
इसी BJP के और देश के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, वो कहते हैं सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, और आप दूसरी तरफ, अ, अपनी ही कॉन्स्टिट्यूएंसी में बंटवारा कर रहे हैं।
नहीं, हमारी बात को आप समझ ही नहीं पा रहे हैं। जो, जो माननीय प्रधानमंत्री जी कहते हैं वही मैं कह रहा हूं। जो अली को मानने वाले हैं, मैं उनका विरोधी हूं, मैं आतंकवादियों का विरोधी हूं, बलात्कारियों का विरोधी हूं। जो भारत माता को अपनी माता मानते हैं, भगवान श्री राम को अपना पूर्वज मानते हैं, इस्लाम तो बाद में आया ना। इंडोनेशिया का मुसलमान गर्व के साथ कहता है कि भगवान श्री राम हमारे पूर्वज हैं, तो यहाँ के मुसलमान को कौन सी आफत है? और LONI में सब मानते हैं। यहाँ बकरे की जगह ईद पे मेरे आह्वान पे केक काट करके ईद मनाई, इको फ्रेंडली। इसलिए LONI के अंदर ना सीए पे बवाल हुआ, यहाँ LONI हमारी दुनिया से न्यारी है।
जी नहीं, ये तो उनका चॉइस होगा ना, किसी के कहने या किसी के फतवे या किसी के ऑर्डर या आदेश से नहीं होगा। संविधान में जो अधिकार है वो सबको एक्सरसाइज करेंगे।
नहीं, वो अपनी मर्जी से ही मानते हैं, मैंने किसी को जबरदस्ती नहीं मनवाया है, वो मानते हैं।
एक और सवाल, आप आज जब, अ, अभिवादन कर रहे थे, लोगों से बात कर रहे थे, तब आपने स-, क्या समाजवादी पार्टी को हिजबुल मुजाहिदीन का यूनिट कह दिया?
आपको लगता नहीं क्या?
आप बताइए।
नहीं, अगर इसकी जांच हो जाए तो निश्चित तौर पे हिजबुल एचएम का वो यूनिट है जो आतंकवादियों को रिहा करती हो। आजाद हिंदुस्तान में पहली ऐसी पार्टी है कोई जिसने आतंकवादियों को रिहा करने का आदेश दिया, जिसने जिन्ना की विचारधारा का समर्थन किया, जिसने भारत माता का बंटवारा किया, पांच लाख हिंदुओं का कत्ल कराया, बहन बेटियों का बलात्कार कराया, कांवड़ यात्रियों को गोली से, उसको कार सेवकों को गोली से उड़वाया, कांवड़ को रोकने का काम किया, होली को रोकने का काम किया, साधु सन्यासियों को मार करके सरयू नदी में डुबोने का काम किया। क्या वो जो काम औरंगजेब नहीं कर पाया वो समाजवादी पार्टी कर रही है? इसलिए वो क्या आपको लगता नहीं कि वो आतंकवादी संगठन है?
नहीं, किस तरह से तार जोड़ते हैं? किस तरह से तार जोड़ते हैं?
नहीं, कैसे जोड़ते हैं? आप मानते नहीं क्या आतंकवादियों को रिहा करने का आदेश क्या कोई पॉलिटिकल पार्टी दे सकती है? ये निश्चित तौर पे आप इस बात के जांच हो जाए, मैं माननीय प्रधानमंत्री से इस बात की मांग भी करूंगा, पत्र भी लिखूंगा और आपके माध्यम से ये बात मेरी वहां तक पहुंच जाए, क्योंकि उन्होंने राष्ट्र के लिए बड़े बड़े दरिंदों को कुचला है। ये पार्टी नहीं है, ये एक आतंकवादी संगठन है।
अच्छा, ये 2014 से BJP की सरकार केंद्र में है, 17 से BJP की सरकार उत्तर प्रदेश में है, आठ साल वहां लगभग और पांच साल यहाँ। जांच क्यों नहीं कराया फिर? आप जो चुनावी भाषणों में आरोप लगा रहे हैं, इसकी तो जांच करवानी चाहिए थे आप।
आ- आपको मालूम नहीं है जांच में जेल में सारे ज्यादातर।
नहीं, आप जो आरोप लगा रहे हैं छोटा मोटा आरोप नहीं है। आप एक राजनीतिक पार्टी को जिसको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने पहचान दी है, चुनाव चिन्ह दिया है, जिसके नेता आपके नेताओं के साथ बैठते हैं, मुलायम सिंह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बैठते हैं, राष्ट्रपति के साथ बैठते हैं, आप उनकी पार्टी पे इस तरह के आरोप लगा रहे हैं कि वो एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, उसका आउटफिट है।
नहीं, आपको लगता नहीं क्या?
तो आप आपने इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं करवाया?
नहीं, इन्वेस्टिगेशन होगा,
कब हो?
भाई इन्वेस्टिगेशन होगा, ये तो मेरा व्यक्तिगत विचार है ना, और मैं पूरे इस बात को मजबूती के साथ फिर दोहराता हूं, क्योंकि कोई भी आतंकवादियों को रिहा करने का बात करें, क्या वो कोई आम पार्टी हो सकती है? क्या वो पॉलिटिकल पार्टी हो सकती है? आप बताओ।
ये सवाल जो आपसे ही है उल्टा कि इलेक्शन कमीशन है, देश में कानून है, एजेंसियां हैं, उस उन्होंने तो जांच नहीं की, आप चुनाव है तो इस तरह के आरोप लगा रहे हैं।
नहीं नहीं, मैं पहले से बोला है, आपने मेरा बयान पहले नहीं पढ़ा।
जी।
मैं तो दंग रह गया जब इन्होंने आतंकवादियों को रिहा करने का आदेश दिया। उससे पहले इन लोगों ने ये कहा था कि हम किसी भी माफिया को टिकट नहीं देंगे। लोगों ने इनको इस तरह कालनेमी राक्षस ने हनुमान जी को भ्रमित कर, कर लिया था, उस तरह लोगों ने समझा कि एक नौजवान पढ़ा लिखा देश की और प्रदेश की दशा बदलने का काम करेगा, वोट दे दिया। वोट देने के बाद जैसे ही गद्दी संभालते हैं तो तुरंत पहला आदेश होता है आतंकवादियों को रिहा करो। माननीय न्यायालय ने रोकने का काम किया। जिन्होंने बम फोड़े हों उनका समर्थन कौन कर सकता है? जिन्ना का समर्थन कौन कर सकता है? आप बताओ।
तो ये एक प्रमाणित बात है, ये कोई प्रूव करने की बात नहीं है। हम मांग करेंगे, संज्ञान में लाएंगे और निश्चित तौर पे हमारे, हमारे बड़े नेताओं के संज्ञान में निश्चित तौर पे ये बात है आज, क्योंकि जिन्ना का जिस तरह से समर्थन किया है, जिन्ना का समर्थन आतंकवादियों को रिहा करना, इससे पता चलता है कि इनकी जो सोच थी उसी के तहत इन्होंने कार सेवकों को गोली से उड़वाया, कांवड़ यात्रा को रोका। ये लोग बंटवारा करते थे कि हिंदू बहनों को पैसे नहीं मिलेंगे तीस हजार, मुस्लिमों को मिलेंगे, कब्रिस्तान बनेंगे, शमशान नहीं बनेंगे। तो ये तो औरंगजेब भी नहीं कर पाया भारत में, तो ये तो औरंगजेब से भी खतरनाक के हैं। औरंगजेब हो सकता है थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत वो भी दरिंदा था, लोकतांत्रिक हो, लेकिन ये तो पूरी तौर से आतंकवादी संगठन है।
ठीक है, दो और सवाल आप जाएं इससे पहले, मुझे पता है क्योंकि चुनावी समय है, समय बहुत कम होता है नेताओं के पास। आ, कई लोग LONI में ये कह रहे हैं और आपके विपक्षी जो हैं वो कह रहे हैं कि आप इस चुनाव में ध्रुवीकरण इसलिए कर रहे हैं क्योंकि थोड़ी बेचैनी है, आपके ही यहाँ से रिबेल एक है रंजीता धामा, जाट समाज से आती हैं, नगर पालिका चेयर, चेयरपर्सन रही हैं और उनका पकड़ लो, LONI विधानसभा में बहुत अच्छी है उनकी पकड़, इसी वजह से आपके अंदर छटपटाहट है और आप ध्रुवीकरण कर रहे हैं।
आपको मेरे देखने से लग रहा है छटपटाहट? आपने मीटिंग देखी, एक कार्यालय के उद्घाटन में हजारों बहनें भाई जिस तरह से उपस्थित हैं, केवल दस लोगों को रहना था, या हजारों लोग हैं और जिनकी बात कर रहे हैं उन्हीं का गांव है, उन्हीं के गांव में ये कार्यक्रम चल रहा है। तो आप माहौल को देखिए। मैं इंसाफ की बात करता हूँ। कई बार लोगों को लगता है कि मैं अपनी पार्टी के खिलाफ बोल रहा हूँ, लेकिन मैं इस राष्ट्र के लिए, इस प्रदेश के लिए और अपने जो हमारी जो विधानसभा है इसकी जनता के प्रति जवाबदेह हूँ। मैंने अपनी बात को बहुत मजबूती के साथ कहा है। मांस की दुकान खोलने वाला फूड इंस्पेक्टर जिसके लिए विधानसभा में मेरे साथ तीन सौ विधायक खड़े हुए थे, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी ने माना था कि वास्तव में मैं सच्चाई के साथ था, इसलिए पार्टी ने मुझे दोबारा टिकट दिया है। भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रवादियों की, राष्ट्रभक्तों की, और जो लोग ये कमाने के लिए नहीं, जो गरीब व्यक्ति है, अंतिम व्यक्ति है, उसकी सेवा के लिए और विकास के लिए राजनीति में आते हैं।
क्या उसका नुकसान होगा आपको जिस तरह से रंजीता धामा बिल्कुल रिबेल हो गई हैं?
आप किसका, आप कि, किन का नाम ले रहे हैं आप? कम से कम कोई का, है, या कोई है ही नहीं।
एक आखिरी सवाल, आखिरी सवाल, आपने ये भी इंडिकेट किया कि चुनाव के बाद आप LONI का नाम बदलने के लिए सजेस्ट करेंगे, ऐसा क्यों?
क्या
LONI, LONI का नाम बदलने की भी बात आप कह रहे हैं?
नहीं, मैंने ये को अब नहीं कही है, ये मैं विधानसभा में बोला हूं इस बात को लेकर के, मैंने वहां प्रस्ताव दिया है, मैंने मुख्यमंत्री जी से बात की है। भगवान परशुराम जी ने लवण राक्षस था, लवणासुर, शत्रुघ्न ने जिसको मारा था, शत्रुघ्न महाराज ने मारा था, वो रावण का भांजा था, उसकी ये राजधानी रही है लवणी, ये LONI कहा गया बाद में। तो यहाँ राक्षसों का अंत पिछली बार हुआ, भगवान परशुराम जी के नाम से नाम होगा LONI का, तो यहाँ रामराज होगा पूरी तरह से। हालांकि रामराज है, आज यहाँ किसी की हैसियत नहीं है। दिन में यहाँ बेटियां उठा ली जाती थी, बारह साल की बच्ची उठा करके मुस्लिमों ने, सपा के गुंडों ने बलात्कार कर दिया था। खुलेआम गाय कटती थी यहाँ पे। दलित बहन के साथ जब चिल्लाई तो गोली टांग में मार दी थी। यहाँ ये हालात थे कि डेली छह मर्डर होते थे। LONI क्राइम कैपिटल थी, और जिसको टिकट दिया आज, उन्होंने LONI को डंपिंग ग्राउंड बना दिया था। और एक दूसरा अली जो चुनाव लड़ रहा है, उसने आज हिंदुओं के घर में घुस के मारपीट की, आपको जानकारी होगी। इसको हम ठीक करेंगे और उनकी औकात में लाएंगे।
ये थे LONI के विधायक nandkishor gurjar। चुनाव दूसरी दफे लड़ रहे हैं, दावा कर रहे हैं कि वो इस विधानसभा को जीत रहे हैं, लेकिन लगातार वो विवादित बयानों के लिए खबरों में बने हुए।